आप देख रहे हैं धर्म, आपके साथ हूं मैं नेहा। कहते हैं जिसके ऊपर श्री गणेश की कृपा हो जाती है उसके जीवन में दसों दिशाओं से सुख और समृद्धि का आगमन हो जाता है, जीवन के सारे विघ्न टल जाते हैं। तो आज हम आपको गणपति की उपासना की विधि बताने वाले हैं, बप्पा का वो मंत्र बताने वाले हैं जिसके प्रयोग से आप जीवन के हर क्षेत्र में विजयी होंगे और कामयाबी आपके कदम चूमेगी।
जहां गणेश वहां सुख, गणपति का वास दूर करेगा दुख।
ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्री
बापा की पूजा से मिलेगा खुशहाली का वरदान।
सिद्धिविनायक नमो नमः। गणपति बाप्पा मोरया।
गजानन की कृपा से होगा कल्याण। विघ्न दूर करेगी विघ्नहर्ता की साधना।
ॐ गं गणपतये
विजय दिलाएगी गणपति की आराधना।
गणपति
33 करोड़ देवी देवताओं में प्रथम पूज्य हैं भगवान श्री गणेश। रिद्धि सिद्धि विद्या बुद्धि के प्रदाता हैं गजानन। बापा के भक्त अपने भगवान पर अटूट विश्वास रखते हैं, तो बापा भी अपने भक्तों को कभी निराश नहीं करते। और यही वजह है कि सदियों से भक्तों की आस्था अपने आराध्य में है, गणपति बापा में है। जीवन के सभी सांसारिक कार्यों में विघ्न के नाश के लिए और कार्य सिद्ध करने के लिए भगवान गणेश की पूजा की जाती है। काम, क्रोध या मोह जैसे आंतरिक शत्रु हों या फिर रोजमर्रा के जीवन में आने वाली अड़चने, इन सभी को दूर करने के लिए भगवान गणेश का स्मरण किया जाता है।
गणपतये नमो नमः। श्री सिद्धिविनायक नमो नमः।
कहते हैं कि गणेश की उपासना से ही भगवान विष्णु ने मधुकैटभ का वध किया। गणपति के वार से ही शिवजी ने त्रिपुरासुर का वध किया था और मां दुर्गा ने भी गणेश जी की वंदना करके ही महिषासुर का। गणपति का जन्म पूरे संसार के कल्याण के लिए ही हुआ है और यही वजह है कि गणपति अपने भक्तों को देते हैं सुख, समृद्धि, वैभव और शक्ति का वरदान।
तो यदि आप भी चाहते हैं गणपति से सफलता और विजयी होने का वरदान, तो चलिए हम आपको बताते हैं गणपति की वो पूजा जो आपको तरक्की दिला सकती है, आपको विजयी बना सकती है। गणेश उत्सव के दौरान किसी भी दिन ये प्रयोग कर सकते हैं। सुबह उठकर स्नान करके पीले वस्त्र धारण करें। किसी शांत जगह पर पूर्व दिशा की ओर मुंह करके बैठें। बैठने के लिए लाल ऊन के आसन का प्रयोग करें। अपने सामने लकड़ी की चौकी पर सफेद वस्त्र बिछाकर एक थाली रखें। थाली में कुमकुम से शुभ लाभ लिखें और स्वस्तिक बनाएं। थाली में कुमकुम और केसर से रंगे अक्षत रखकर विजय गणपति की मूर्ति रखें। बापा की मूर्ति को पंचामृत से स्नान कराएं। लड्डू या दूध का भोग लगाएं। मूर्ति का रक्त चंदन और केसर से तिलक करें। गुड़ का भोग लगाएं। 21 कनेर या लाल फूल अर्पित करें। फूल चढ़ाते समय उस काम का जिक्र करें जिसमें विजय पाना चाहते हों। धूप दिखाएं, घी का दीपक जलाएं। गणपति उत्सव के दौरान हर रोज 7 बार शत्रुनाश कवच का पाठ करें।
विनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः।
जीवन में विजय की प्राप्ति के लिए गणपति की पूजा विधि क्या होगी, ये तो हमने आपको बता दिया। आइए अब हम आपको बताते हैं वो कवच जिसके पाठ से प्रसन्न होकर गणपति देते हैं विजय का वरदान।
परम धाम परम ब्रह्म परेशम परमेश्वरम विघ्न निघ्न करम शांतम पुष्टम कांतम अनंतकम। इदं स्तोत्रम महापुण्यम विघ्न शोक हरम परम या पठेत प्रातरुत्थाय सर्वविघ्नात् प्रमुच्यते।
गणपति के दर पर हारों को सहारा मिलता है और दुखियारों को मिलती है खुशियों की सौगात। तो यदि आप भी जीवन में तरक्की पाना चाहते हैं, अपनी कमजोरियों और दूसरों पर जीत पाना चाहते हैं, तो गणपति की विशेष पूजा आपकी ये इच्छा पूरी कर सकती है।
गणपति को किस तरह से पूजने से आपको मिल सकता है जीत का वरदान, ये तो आपने जान लिया, पर अभी बाकी है वो विजयी मंत्र जिसका प्रयोग आपकी पूजा को संपन्न बनाएगा। क्या है वो मंत्र, बस थोड़ी देर में आपको बताएंगे, पर पहले आपको बता देते हैं आपकी राशियों का हाल।
मेष, विदेश से शुभ समाचार मिलेगा, सेहत अच्छी रहेगी, पैसे के लेन देन में लाभ होगा। शुभ रंग आसमानी, भाग्य प्रतिशत 70।
वृषभ, आर्थिक पक्ष मजबूत होगा। कारोबार में विस्तार का योग है। संतान को लेकर चिंता हो सकती है। शुभ रंग ग्रीन। भाग्य प्रतिशत 74। मिथुन, वाहन दुर्घटना हो सकती है। लाइफ पार्टनर या भाई से विवाद का योग है। पैसे आसानी से मिलेंगे। शुभ रंग नीला। भाग्य प्रतिशत 51। कर्क, पुराने मित्र से मुलाकात होगी। प्रॉपर्टी खरीदेंगे। वाद विवाद से बचें। शुभ रंग गुलाबी। भाग्य प्रतिशत 78। सिंह, लिखा पढ़ी में सावधानी बरतें। वाहन दुर्घटना से बचें। वाणी पर नियंत्रण रखें। शुभ रंग नारंगी। भाग्य प्रतिशत 88। कन्या, महत्वपूर्ण काम टाल दें। मान सम्मान पर ध्यान दें। अचानक पैसे का लाभ होगा। शुभ रंग सुनहरा। भाग्य प्रतिशत 67। तुला, पैसे के नुकसान से बचें। घर पर मेहमान आएंगे। किसी प्रिय से बिछड़ सकते हैं। शुभ रंग गुलाबी। भाग्य प्रतिशत 78। वृश्चिक, आर्थिक हानि से बचें। वाणी पर नियंत्रण रखें। शनिदेव की पूजा करें। शुभ रंग सफेद। भाग्य प्रतिशत 54। धनु, डूबा हुआ पैसा मिलेगा। शादी तय हो सकती है। आंखों की परेशानी से बचें। शुभ रंग धानी। भाग्य प्रतिशत 81।
मकर, परिवार की जिम्मेदारियों पर ध्यान दें। विवादों से बचें। प्रेम संबंधों की शुरुआत होगी। शुभ रंग हरा। भाग्य प्रतिशत 45। कुंभ, विवाद हल होंगे। प्रतियोगिता शिक्षा में सफलता मिलेगी। घर पर मेहमान आएंगे। शुभ रंग क्रीम। भाग्य प्रतिशत 82। मीन, सेहत का ध्यान रखें। नौकरी में बदलाव ना करें। कर्ज का लेन देन ना करें। शुभ रंग सुनहरा। भाग्य प्रतिशत 65।
कोई भी पूजा मंत्रों के प्रयोग के बिना अधूरी ही मानी जाती है, क्योंकि मंत्रों के माध्यम से ही आप अपनी मनोकामना अपने आराध्य तक पहुंचाते हैं। तो चलिए आपको बताते हैं वो मंत्र जो आपको जीवन में विजय दिलाएगा।
बापा दुनिया का हर रहस्य जानते हैं। दुनिया की हर समस्या का हल बापा के पास है और इन दिनों चल रहे हैं बापा को प्रसन्न करने के सबसे शुभ दिन। ज्योतिष के जानकारों की माने तो गणपति उत्सव के दिन गणपति की विशेष पूजा अर्चना के लिए बेहद शुभ और फलदायी माने जाते हैं। इन दिनों विशेष पूजा से आप जीवन की हर मुश्किल का हल पा सकते हैं, क्योंकि विघ्नहर्ता इन दिनों स्वयं आपके हर काम की बाधा दूर करते हैं, तमाम सांसारिक कष्टों से रक्षा करते हैं। जीवन में मिल रही हार को जीत में बदलने के लिए कैसे करें बापा की पूजा, ये तो हमने आपको बता दिया। आइए अब आपको बताते हैं गणपति का वो मंत्र जो सिद्ध है और अचूक उपाय है उन लोगों के लिए जो जीवन में निराश हैं या फिर हार ने जिन्हें चारों ओरों से घेर रखा है। तो क्या है वो मंत्र, आइए बताते हैं। ओम वर वरदाय विजय गणपतये नमः। इस मंत्र का 1.25 लाख बार जाप करें। गणपति के विजय मंत्र का जाप शत्रुनाश कवच के पाठ के बाद ही करें। मंत्र जाप के बाद 5 कुंवारी कन्याओं को भोजन कराएं और कुछ दान दें। 5 गरीबों में भोजन का दान करें।
गणपति का ये मंत्र आपके जीवन में तरक्की के रास्ते खोल सकता है, क्योंकि इस मंत्र से आप अपनी बात गणपति तक पहुंचा पाते हैं और गणपति अपने भक्तों को कभी निराश देख ही नहीं सकते। तो फिर तय मानिए कि बापा की आराधना के इन शुभ दिनों में किए गए उपाय आपके लिए रामबाण उपाय साबित हो सकते हैं। तो गणपति उत्सव के अद्भुत दिनों का लाभ उठाइए और बना लीजिए अपनी जिंदगी को संपन्न और पाइए बापा से विजय का वरदान। बापा करेंगे आपका कल्याण।
धर्म में आज के लिए बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात गणपति से जुड़े एक और खास विषय के साथ। तब तक आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए aajtak.